Hello friends, welcome to Qushyka Education. आज मैं अपने इस वीडियो में economics का मॉक टेस्ट लेकर आया हूँ, जिसमें हम 20 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। एक बैलेंस लेवल का पेपर मैंने बनाने की कोशिश की है, ना ही बहुत ज़्यादा टफ जिससे कि डर क्रिएट हो, और ना ही बहुत ज़्यादा आसान जो कि बहुत ज़्यादा आसान लगे, ऐसा भी नहीं है। एक बैलेंस लेवल का मैंने मॉक टेस्ट बनाने की कोशिश की है, और आप भी अपने कहीं पर आंसर नोट डाउन कर लेना और कमेंट सेक्शन में बताना आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए। पहला क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है, डायरेक्ट टैक्स कौन सा है इनमें से हमसे हमें बताना है। इसका आंसर है हमारा डी ऑप्शन, जो संपदा कर है वो हमारा प्रत्यक्ष कर होता है, ठीक है, डायरेक्ट टैक्स होता है। बाकी के जो बिक्री कर, एक्साइज ड्यूटी और कस्टम ड्यूटी ये हमारे इनडायरेक्ट टैक्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है भारत में दीर्घकालीन राजकोषीय नीति की घोषणा किस वित्त मंत्री द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर है हमारा बी ऑप्शन, वीपी सिंह के द्वारा भारत में दीर्घकालीन राजकोषीय नीति की घोषणा की गई थी, ठीक है। और ये वित्त मंत्री कब बने थे? ये वित्त मंत्री बने थे उन्नीस सौ चौरासी में। उन्नीस सौ चौरासी में भारत के वित्त मंत्री बने थे वीपी सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है भारत में किसने आमदनी पर कर की शुरुआत की थी? ठीक है, इनकम पर जो टैक्स था उसकी शुरुआत किसने की थी, हमसे पूछ रहा है। इस, इसका आंसर है हमारा सी ऑप्शन, जेम्स विल्सन ने भारत में आमदनी पर कर की शुरुआत की थी। और कब की थी? ये की थी 1860 में, ठीक है। और उसमें भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? उस समय थे लॉर्ड केनिंग। लॉर्ड केनिंग उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे और भारत में आमदनी पर कर की शुरुआत जेम्स विल्सन ने की थी 1860 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है भारत में विशेष आर्थिक जोन, जिसे हम सेज भी बोलते हैं, नीति घोषित की गई थी। तो कब घोषित की गई थी भारत में विशेष आर्थिक जोन की नीति? ठीक है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन। इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन, 1 अप्रैल 2000 को सेज की नीति घोषित की गई थी। और ये जो थी हमारे ये योजना, ये जो नीति थी सेज की नीति, ये चीन, चीनी मॉडल का अनुसरण करते हुए की गई थी, ठीक है। चीन के मॉडल का अनुसरण करते हुए ये योजना, ये जो नीति थी, ये घोषित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है भारत में गरीबी अनुमानों का आधार है, ठीक है, क्या बेस है हमारे, हमारे भारत में गरीबी अनुमानों का, गरीबी के अनुमानों का। इसका आंसर है हमारा सी ऑप्शन, परिवार का उपभोग व्यय, ठीक है। उपभोग व्यय जो होता है वो हमारा, वो क्या है, गरीबी के अनुमानों का आधार है, बेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया की सफलता में बाधक है, ठीक है। इनमें से हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं चार ऑप्शन, इनमें से कौन सा वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया की सफलता में बाधक है, हमें ये बताना है। तो इसका आंसर है निम्न आय भी बाधक है, निरक्षरता भी बाधक है और बैंक शाखाओं का अभाव भी क्या है, बाधक है वित्तीय समावेशन की प्रक्रिया की सफलता में। तो क्या हो जाएगा यहाँ से हमारा उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन यहाँ से हमारा ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है। तो चार ऑप्शन दिए हुए हमें बताना है इसका आंसर क्या है।
इसका आंसर है हमारा सी ऑप्शन। जो विकास का भारतीय मॉडल है वो व्यक्ति और राज्य दोनों के हितों की सुरक्षा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें क्या निम्नलिखित में से कौन एक न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आता? तो कौन सा नहीं आता न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के अंतर्गत? तो इसका आंसर हमारा नगरों की मलिन बस्तियों का सुधार, ठीक है। ये जो है ये न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आता। और एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकता है कि ये न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम कब शुरू किया था, कौन सी पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? तो न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम जो है ये हमारा ये पांचवी पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था, ठीक है। और ये पांचवी पंचवर्षीय योजना का काल कब से कब तक था? ये था हमारा उन्नीस सौ चौहत्तर से सेवेंटी नाइन तक, ठीक है, ये तब से तब तक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। तो कब की गई थी भारत की प्रथम औद्योगिक औद्योगिक नीति की घोषणा? इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर एग्जाम में। इसका आंसर है हमारा बी ऑप्शन, 1948 में। 1948 में भारत में प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। और किसने की थी ये? उस समय के उद्योग मंत्री थे हमारे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, आजकल ये बहुत न्यूज़ में रहते हैं। तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो है उस समय के पहले उद्योग मंत्री थे और उस टाइम पे उन्होंने घोषणा की थी प्रथम औद्योगिक नीति की 1948 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें निम्न में से कौन सा कार्यक्रम ग्रामीण भारत में गरीबी दूर करने हेतु था? तो ये हमारे ऑप्शन दिए हुए इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो कौन सा कार्यक्रम है और गरीब ग्रामीण भारत में गरीबी दूर करने के लिए था? इसका आंसर है हमारा आईआरडीपी भी था, ट्राइसम भी था और एनआरईपी भी था, ठीक है। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। एक बार इनके फुल फॉर्म बता देता हूँ, आपको समझ में आएगा। आईआरडीपी होता है हमारा इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। ये कब शुरू हुआ था? ये ये 1980 में, ठीक है, 1980 में लाया गया था, 2 अक्टूबर 1980 को हमारा आईआरडीपी। और हमारा ट्राइसम जो है, ट्राइसम की फुल फॉर्म होती है हमारी training of rural youth for self employment programme, ठीक है। ये कब आया था? ये हमारा हमारा 1979 में ये आया था हमारा ग्रामीण भारत में गरीबी दूर करने के लिए। और हमारा एन आर ई पी हो जाए, इसकी फुल फॉर्म होती है हमारा नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम। ये भी कब आया था हमारा? ये भी 1980 में आया था। तो आपको ध्यान रखना ये तीनों जो हैं हमारे ये ये ग्रामीण भारत में गरीबी दूर करने हेतु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें क्या रहा है, वार्षिक आर्थिक समीक्षा को तैयार करने के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है? तो चार ऑप्शन है, आपको इसका आंसर देना है। इसका आंसर है हमारा वित्त मंत्रालय, बी ऑप्शन यहाँ से ठीक है, ठीक है। वित्त मंत्रालय जो है वो वार्षिक आर्थिक समीक्षा को तैयार करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें क्या निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दी गई थी? ठीक है, तो कौन सी पंचवर्षीय योजना में दी गई थी मानव विकास को मान्यता सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में?
इसका आंसर है हमारा बी ऑप्शन, आठवीं पंचवर्षीय योजना में जो है सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दी गई थी। और आठवीं पंचवर्षीय योजना का काल कब से कब तक था? इसका था हमारा उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक, ठीक है, तब से तब तक था। और ये कौन से मॉडल पर थी आठवीं आठवीं पंचवर्षीय योजना? ये थी हमारी जॉन डब्ल्यू मुलर मॉडल पर आधारित थी ये, ठीक है, आठवीं पंचवर्षीय योजना जॉन डब्ल्यू मुलर, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है चालू खाते में रुपए की पूर्ण परिवर्तनीयता को किस वर्ष में घोषित किया गया था? तो चार ऑप्शन है, आपको बताना किस वर्ष में घोषित किया गया था चालू खाते में रुपए की पूर्ण परिवर्तनीयता को। इसका आंसर हमारा ए ऑप्शन उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। और उस समय वित्त मंत्री कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह वित्त मंत्री थे, उन्होंने ही चालू खाते में रुपए की पूर्ण परिवर्तनीयता को घोषित किया था। नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कह रहा है भारत में व्यावसायिक बैंकों द्वारा साख नियंत्रण का नियं-, साख का नियंत्रण निम्नलिखित में से कौन करता है? तो कौन करता है भारत में व्यावसायिक बैंकों द्वारा साख का नियंत्रण? इसका आंसर है हमारा C option, Reserve Bank of India, ठीक है, आरबीआई करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें क्या रहा है, इसमें दो सूची दी हुई है, दो लिस्ट दी हुई है, एक और दो, आपको बताना है मतलब कौन कौन सा मैच करना है। सबसे पहले में दिया हुआ हमारा भारतीय औद्योगिक साख एवं निवेश निगम, क्या है ये? आईसीआईसीआई, ठीक है, उसका हिंदी में लिखा हुआ है फुल फॉर्म आईसीआईसीआई का, ऐसे भी फुल फॉर्म पूछ लेता है, मैंने इसलिए इसे हिंदी में भी लिख दिया था। तो क्या है ये जो था ये स्थापित किया गया था 1955 में, ये ठीक है हमारा पहला, ठीक है, पहला भी ठीक है। जो आईसीआईसीआई है वो स्थापित किया गया था 1955 में। दूसरा है हमारा भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई, ठीक है, तो ये कब था ये बहाना, ये स्थापित किया गया था 1964 में, ये भी हमारा ठीक है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय औद्योगिक वित्त निगम आईएफसीआई, ये जो था हमारा स्थापित किया गया था 1948 में, ये भी हमारा ठीक है। लास्ट है हमारा भारतीय लघु उद्योग विकास निगम, जिसे सिडबी बोलते हैं, ये हमारा स्थापित किया गया था 1990 में, तो क्या है ये भी हमारा ठीक है। तो चारों हमारे ठीक है यहाँ से, जो इनका जो सुमेलित है, जो सूचियाँ दोनों, वो ए का एक हो जाएगा, ठीक है, बी का दो हो जाएगा, सी का तीन हो जाएगा, डी का चार हो जाएगा, इस तरीके से सुमेलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है केंद्र और राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा किसकी सिफारिश पर होता है? तो किसकी सिफारिश पर होता है केंद्र और राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा? इसका आंसर है हमारा सी ऑप्शन, वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग की सिफारिश पर केंद्र और राज्यों के बीच में वित्त का बंटवारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं? आपके पास चार ऑप्शन दिए हैं, आपको बताना है।
इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन, निजी और सार्वजनिक क्षेत्र दोनों को, ठीक है, दोनों को एक साथ क्या कहते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा एक कर संघ संघ सरकार द्वारा लगाया जाता है और वसूला जाता है? यानी संघ सरकार के द्वारा ही तो लगाया जाता है और उसके द्वारा ही वसूला जाता है, लेकिन संघ तथा राज्य दोनों में बांटा जाता है। यानी वो कर बताना है हमें जो लगाया तो संघ सरकार के द्वारा जाता है, वसूला भी संघ सरकार के द्वारा जाता है, लेकिन उसका बंटवारा जो होता है संघ और राज्य दोनों में होता है। आपके पास चार ऑप्शन दिए हैं, आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका आंसर हमारा बी ऑप्शन, कृषि के अतिरिक्त आय पर कर, ठीक है, जो है वो हमारा किसमें संघ सरकार द्वारा लगाया जाता है और संघ के द्वारा ही वसूला जाता है, लेकिन संघ और राज्यों में इसका बंटवारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें कह रहा है किसान क्रेडिट कार्ड योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। तो हमारे पास कथन दिए गए हैं किसान क्रेडिट कार्ड योजना के संबंध में। तो पहला है किसान क्रेडिट कार्ड योजना वर्ष 2001 में शुरू की गई थी। दूसरा है हमारा यह योजना किसानों को उनकी खेती की आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त समयानुकूल साख समर्थन प्रदान करती है। तो हमें ऑप्शन दिए हुए हैं, केवल एक ठीक है, केवल दो ठीक है, या फिर दोनों सही है, या इनमें से कोई सा नहीं। इस तरीके से हमारे ऑप्शन है। तो जो पहला है हमारा पहला कथन, जिसमें किसान क्रेडिट योजना है वो 2001 में नहीं, वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू की गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू की गई थी ये किसान क्रेडिट कार्ड योजना। तो पहला तो हमारा रोंग है। दूसरा क्या है हमारा, पहला रोंग हो जाएगा। दूसरा है यह योजना किसानों को उनकी खेती की आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त और समयानुकूल साख समर्थन प्रदान करती है। ये हमारा दूसरा ठीक है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा इसका आंसर हमारा, केवल दो सही है, बी ऑप्शन यहाँ से इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है ये, इसमें कह रहा है एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है, इंपॉर्टेंट है ये। तो इसका आंसर है हमारा ए ऑप्शन, सतत विकास, सतत विकास से संबंधित है एजेंडा, एजेंडा 21। तो ये फ्रेंड्स 20 क्वेश्चन थे इकोनॉमिक्स के जो हमने अपने इस वीडियो में मॉक टेस्ट में डिस्कस किए। आप कमेंट सेक्शन में बताना आपके कितने क्वेश्चन ठीक हुए और आपको वीडियो का लेवल कैसा लगा। तो thank you friends, thanks a lot.